नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हाल ही में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा हमारी आगामी बहुप्रतीक्षित वैकेंसी समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के notification संबंधी एक सूचना जारी की गई, जिसके माध्यम से अक्टूबर के द्वितीय सप्ताह में इसका notification फाइनली आने की संभावना है। और उस हिसाब से यदि हम लोग परिगणित करें तो लगभग आपका जो एग्जाम होने की प्रबल संभावना दिख रही है वो जनवरी के मंथ में ज्यादा दिख रही है। और जनवरी के मंथ में यदि आपका एग्जाम होता है तो चार महीने तो आपके पास सॉलिड रूप से बचे हुए हैं। उसके अलावा भी यदि हो सकता है कि हम लोग को आधा या एक महीना पूरा मिल जाए। उस हिसाब से यदि हम लोग देखें तो चार से पांच महीने में हम लोगों की RO ARO की विशेष रणनीति क्या हो सकती है इसको तैयार करने के लिए, आज के इस वीडियो में दरअसल हम लोग उसी पर बात करने जा रहे हैं। और जैसा कि आप लोग पता है, रणनीति संबंधी तमाम सारी वीडियोज ऑलरेडी यूट्यूब पे अवेलेबल हैं लोगों की, लेकिन आपको यह समझने की जरूरत है कि एक ही प्रकार की रणनीति सभी के लिए कारगर हो ऐसा आवश्यक नहीं है। ठीक है, one size doesn't fit for all. तो कपड़े में आप कोई भी एक साइज लेने जाएंगे और वो सभी को फिट आ जाए ऐसा जरूरी नहीं है। तो इस आधार पर कपड़े का कुछ एक बाइफर्केशन यदि कर दिया जाए एस एम एल एक्सएल इस टाइप में, तो वो थोड़ा सा उससे सहूलियत हो जाती है। उसी प्रकार से हम लोग भी आज की रणनीति जो डिस्कस करने जा रहे हैं वह दरअसल इसी प्रकार के एक बाइफर्केशन पर आधारित है, जिसमें सबसे पहला एक क्लासिफिकेशन हम लोग करेंगे उन लोगों का जो कि ऐसे फ्रेशर्स हैं जिनको यूपीपीएससी के किसी भी एग्जाम, ध्यान दीजिएगा, किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हुए एक साल से कम का समय हुआ है। ठीक है, एक साल से कम का समय हुआ है उनको यूपीपीएससी किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हुए। दूसरे वे लोग हैं जिनको वास्तव में जो पहले भी एग्जाम कोई दे चुके हैं, यानी लगभग दो से तीन साल से इस परीक्षा में संलग्न है, यूपीपीएससी की परीक्षाओं में संलग्न है और कट ऑफ से लगभग दस बारह अंक पीछे रह जाते हैं। ठीक है, यानी कि इनकी यदि बात करें तो इनके कॉन्सेप्ट्स के स्तर पर ये मजबूत हैं, परंतु फैक्ट्स के स्तर पर, क्योंकि इस परीक्षा का जो RO ARO की हमारी परीक्षा है उसका नेचर ही कुछ इस प्रकार का है जिसमें फैक्चुअल किस्म के प्रश्न अधिक पूछे जाते हैं। उसके अलावा कुछ और भी विशिष्ट चीजें होती है, जैसे यहाँ पर यूपी के प्रश्न थोड़े ज्यादा पूछे जाते हैं। इसी प्रकार से कुछ कुछ चीजें हैं जो कि हमारे पिछले वीडियोज में ऑलरेडी अवेलेबल हैं कि कहां से कितने नंबर के प्रश्न आते हैं, उसमें आप देख सकते हैं। तो कुछ इसकी अपनी विशिष्टताएं होती हैं RO ARO की एग्जाम की, इस वजह से वो पीछे रह जाते हैं दस से बारह अंक से। आज हम लोग उन पर अलग तरीके से बात करेंगे। उसके बाद हम लोग थोड़ी सी बात उनके बारे में भी करेंगे जो कि पहले भी मेंस दे चुके हैं।
जिन्होंने पहले भी मेंस दे चुके हैं, वो चाहे पीसीएस का मेंस दिए हों या आरओ एआरओ का दिए हों, बात यहाँ पर यूपीपीएससी के सभी एग्जाम्स के बारे में की जा रही है। इसके आधार पर यदि हम लोग क्लासिफिकेशन कर किए हैं और उसके आधार पर हम लोग रणनीति की बात करें तो देखिए सबसे पहले सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो फ्रेशर्स जो हैं उनकी देखिए यहां पर हमारे पास प्री में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, तो प्री में हमारे पास हैं एक तो GS है, दूसरा है हिंदी। ठीक है, GS और हिंदी सब्जेक्ट है। अब ध्यान दीजिएगा GS का जो आपका सिलेबस है, ठीक है, GS का जो सिलेबस है वो है कितना, तो सिलेबस की यदि हम लोग बात करें, सिलेबस की बात करें तो सिलेबस इसका बहुत ज्यादा है। ठीक है, इसका सिलेबस बहुत ज्यादा नहीं है लेकिन उतना कम भी नहीं है, ठीक ठाक है। अगर बात करें इसमें बुक्स जो हम लोगों को पढ़नी रहती हैं तो वो तो और भी ज्यादा हैं। ठीक है, यहां पर जहां आपको हो सकता है कि 16-17 बुक्स आपको पढ़नी पड़े, तो वहीं यहां पर लगभग दो बुक से ही आपका काम चल सकता है। ठीक है, तो यानी यहां पर जहां आपको 16-17 बुक्स पढ़नी पड़ सकती हैं, यहां पर दो ही बुक, और ये 16-17 बुक्स में से हो सकता है कि इसकी ज्यादातर बुक्स इनकी बुक्स से मोटी ही हो। उसके अलावा यदि हम लोग बात करते हैं मार्क्स की, तो मार्क्स का वेटेज देखिए निश्चित तौर पर यहां पर ज्यादा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और यहां पर यह है कम। परंतु ध्यान देने योग्य बात यह है कि यहां पर ये 140 में से कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होता है जिसके पूरे 140 नंबर आ सकें। ठीक है, तो यहां पर हद से हद बच्चों कितने आ जाते हैं, तो 80-85 नंबर आ जाते हैं, जबकि यहां पर काफी संख्या में लोग ऐसे होते हैं जिनके 60 में 60 नंबर भी आते हैं। ठीक है, 55 प्लस तो लाने ही चाहिए, लेकिन 60 में 60 नंबर भी कईयों के आते हैं। तो उस लिहाज से यदि हम लोग देखें तो एक बात हम लोगों को क्लियरली स्पष्ट है, देखिए मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है तो इस वजह से कुछ समस्या हो सकती है बीच में। देखिएगा यहां पर 80-85 नंबर हम लोगों को इसमें मिलेंगे और 60 में 60 इसमें मिल सकते हैं। मतलब यहां पर जो हम लोग स्कोर कर सकते हैं वो यहां पर ज्यादा नंबर हिंदी में कर सकते हैं, कम पढ़ के कर सकते हैं। इसका मतलब समझ में ये आ रहा है कि यहाँ पर टाइम जो हमें देना है वो कम टाइम देना है और उसके एवज में हमें ज्यादा अंक मिल सकते हैं। यहाँ पर ज्यादातर बच्चों के हम आपको बताएं तो 65 से 70 नंबर ऐसे ही इसी प्रकार के ही आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भी हम लोगों को अच्छा परफॉर्म करना है, परंतु एक जो क्रक्स इन सभी बातों से निकल के आ रहा है, एक जो यहाँ पर मोटी मोटी बात निकल के आ रही है वो ये आ रही है कि भाई ये जो एग्जाम का पैटर्न है उससे हमें यह समझ में आ सकता है कि जितना ज्यादा हम लोग हिंदी में मेहनत करेंगे, जितना ज्यादा हम लोग हिंदी में मेहनत करेंगे, GS में हमारी मेहनत उतनी ही कम होगी। इसका यह अर्थ कदापि नहीं है कि GS में मेहनत ही नहीं करनी है, परंतु हिंदी में यदि हम लोग अच्छा परफॉर्म कर लेंगे तो GS में हम लोगों को बहुत आसानी हो जाएगी। ये एक बात जरूर है। अगर मान लीजिए कि आप 60 में से 55 नंबर या 60 में 60 इस प्रकार का कुछ अगर एक्सेप्शनल मार्क्स स्कोर करते हैं तो आपके निश्चित तौर पर हिंदी में आपको 70 नंबर भी लाएंगे GS में तो भी आपका काम चल जाएगा। ठीक है, तो इसलिए आप समझ लीजिए कि एक तो GS की महत्ता वो हिंदी पे बहुत ज्यादा निर्भर है, लेकिन क्या हम लोग केवल हिंदी ही पढ़ते रहे, छह छह बुक से पढ़ें तो वह भी नहीं आवश्यक है। यहाँ पर हम लोगों को समझना होगा कि हिंदी में जिस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं पहले तो उनको एनालिसिस करने की जरूरत है, उसके बाद जो इसकी किताबें कम से कम दो मानक पुस्तकों से तो उसका अध्ययन कीजिए ही, इंक्लूडिंग जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बुक है उसको भी साथ में रखते हुए। ठीक है, उसके बाद इसकी आप टेस्ट सीरीज सॉल्व कीजिए। ठीक है, रही बात GS के प्रिपरेशन की, तो GS में देखिए कई सारे सेक्शंस हैं और GS के जो विभिन्न सेक्शंस हैं उनमें यदि देखा जाए तो कुछ सेक्शंस ऐसे हैं जो कि वेरी इंपॉर्टेंट हैं, कुछ हैं इंपॉर्टेंट और कुछ लेस इंपॉर्टेंट भी हैं। आपको ये लेस इंपॉर्टेंट आप खुद ही समझिए कि पांच महीने में चार महीने में आप इसमें से क्या आपको करना ज्यादा जरूरी है। इसको अगर आप पांच बार रिवाइज करेंगे तो इसको दो बार कीजिए, इसको एक बार, इस प्रकार से आप एक क्लासिफिकेशन अपने स्तर पर कर सकते हैं। कुछ इसमें पोर्शन ऐसे होंगे जिसको आपको तीन सॉरी दो बुक्स से भी कवर करना होगा, कुछ पोर्शन होंगे जिनको आप एक ही बुक से केवल कवर कीजिए। ठीक है, किसी में केवल घटना चक्र से ही काम चल जाएगा तो किसी में घटना चक्र प्लस स्टैंडर्ड बुक्स इससे काम चलेगा। कौन से ऐसे विषय हो सकते हैं इससे संबंधित सूचना हमने अपने पिछले दूसरे या तीसरे वीडियो में आप देखिएगा, लास्ट टू थ्री वीडियो जो है उनमें घटना चक्र पूर्वावलोकन संबंधी एक वीडियो होगा थंबनेल में, उसमें आप जाके देख सकते हैं कि कौन से विषय ऐसे हैं जो कि केवल घटना चक्र से पढ़े हैं और किसकी घटना चक्र सर्वाधिक उपयोगी है, ये चीजें बताई गई हैं। अब आप देखेंगे तो यहां पर ये यदि आप समझ गए कि GS में इंपॉर्टेंट क्या है क्या नहीं है, ये बात भी हमने अपने एक वीडियो में बताई है कि किस परीक्षा से कितने प्रश्न, किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, जरूर देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। और हमारी कोई भी वीडियो होती है वो लगभग तीन से चार घंटे की रिसर्च के बाद तैयार होती है, इसलिए हर एक वीडियो अपने आप में इंपॉर्टेंट होती है। अब देखिए यहां पर आपको ये पहली बात तो समझना है कि हिंदी में आप जितनी मेहनत करेंगे GS में उतनी ही कम मेहनत करनी पड़ेगी। GS के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं उन पे आप पहले फोकस कीजिए, क्योंकि आप अभी नए हैं इसलिए आप केवल प्री पर ही फोकस कीजिए।
केवल प्री पर। आपके लिए ये <coughs> विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, केवल आप प्री पर फोकस कीजिए, ठीक है। आप जब प्री पर फोकस करेंगे उसके परिणाम स्वरूप आपको एक बाई प्रोडक्ट के रूप में आप ये समझ लीजिए कि लगभग 45% ऑफ मेंस आपका वैसे भी तैयार हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि मेंस होता है 400 नंबर का और उस 400 में जो चार सब्जेक्ट पूछे जाते हैं उनमें दो सब्जेक्ट है GS और हिंदी का, ठीक है। वहां पर GS आती है 120 नंबर की, हिंदी आती है 60 नंबर की, और उस हिसाब से यदि देखेंगे तो ये 180 नंबर हो जाता है आउट ऑफ 400, और इस प्रकार से 45% ये कॉन्स्टिट्यूट करता है मेंस का। तो यानी आप यदि प्री की ही तैयारी कर रहे हैं उसके बावजूद भी आपका पूरा यहां पर मेंस का आधे पोर्शन लगभग तैयार हो जा रहा है, ठीक है। तो आपको तो कहीं पर भी नहीं भटकना है, बिना कहीं भटके आपको केवल प्री पर ही लगना है। किस प्रकार से लगना है इसके संबंध में आप सबसे पहले ये देखिए कि कौन सा पोर्शन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा कम इंपॉर्टेंट है, और जो पोर्शन ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसको कहां से पढ़ें, ये सब हमारे अपकमिंग वीडियोज में है या फिर जो पहले वीडियोज हम लोगों ने ऑलरेडी बनाए उनमें अवेलेबल भी है। तो आप लोग ये जाके पहले तो देख लीजिए किस सब्जेक्ट की क्या महत्ता है। पिछले आप 4 से 5 वीडियो भी ही केवल देखेंगे तो भी आपको काफी चीजें स्पष्ट हो जाएंगी। अब बात करते हैं जरा उनके बारे में जो कि कट ऑफ से 10 से 12 अंक पीछे रहते हैं। उनकी यदि बात करें तो यहां पर देखिए उनका कॉन्सेप्ट जो है वो दुरुस्त हैं, ठीक है, तभी वो लोग कट ऑफ के इतने पास तक पहुंच पाते हैं। लेकिन समस्या आ रही है फैक्ट्स में, या फिर पीवाईक्यू का उन्होंने अध्ययन नहीं किया है, या फिर एक समस्या ये भी हो सकती है कि वो लोग जो है वो टेस्ट नहीं सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये तीन समस्याएं हो सकती हैं। अच्छा, फ्रेशर्स वाले जो लोग हैं उनको एक चीज और ध्यान रखनी है कि आप लोग टेस्ट सीरीज जरूर फॉलो करें, यानी कोई भी आप अगर पोर्शन पढ़ रहे हैं उसके साथ में उसकी टेस्ट सीरीज जरूर लगा लें, लेकिन अभी अभी के लिए आप लोग फुल लेंथ टेस्ट अवॉइड करें, ठीक है। अब जो चीज आपने अच्छे से पढ़ी ही नहीं है उसके बारे में टेस्ट देके आप करेंगे क्या, इसलिए आप लोग केवल ये जो सेक्शनल टेस्ट सीरीज होती है जिसमें कोई कोई सेक्शंस बताया जाता है वो आप उससे तैयार कर सकते हैं, जिसमें हर एक सेक्शन आप जो भी जैसे चैप्टर पढ़े, 4 चैप्टर आपने पढ़े, उसकी जाके टेस्ट दे दीजिए। ऐसा टेस्ट सीरीज हमारे भी प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध है, इनफोकस सिविल नामक, infocus civil academy नामक ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां पे ये सारी चीजें अवेलेबल है, अन्यथा आप कहीं और से भी इसको देख सकते हैं। अब बात करते हैं इनके बारे में। इनके कॉन्सेप्ट्स अच्छे हैं लेकिन फैक्ट्स में कमी हो सकती है, क्योंकि ये पेपर का नेचर कुछ इस प्रकार का है कि यहाँ पे फैक्चुअल प्रश्न ज्यादा पूछे जाते हैं।
इनके हो सकता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को इन्होंने पढ़ा तो हो, घटना चक्र तो पढ़ डाली हो, लेकिन उसको बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा हो, और वास्तव में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है वो यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण भूमिका इस एग्जाम में निभाते हैं। उसके अलावा हो सकता है कि टेस्ट जो है उन्होंने पर्याप्त ना दिया हो, यानी कि उनको आता सब हो लेकिन प्रश्न जब उनके सामने एग्जाम में दिखता हो तो वो उसको सॉल्व ना कर पाते हो। ये मुख्य समस्याएं हो सकती हैं। इनके आधार पर हम लोग क्या कर सकते हैं, तो देखिए जब ये लोग कट ऑफ के इतने नजदीक तक पहुंच जा रहे हैं, मतलब इनको बहुत मेहनत उस हिसाब की नहीं करनी है कि आप लोग अभी से ही केवल प्री ओरिएंटेड हो जाएं, लेकिन अपनी तैयारी का लगभग 80% हिस्सा, 80% आप जो भी टाइम पढ़ रहे हैं, मान लीजिए कि आप अगर 10 घंटे की पढ़ाई कर रहे हैं या 5 घंटे की पढ़ाई कर रहे हैं, तो उसका 80% हिस्सा आप लोग अपनी प्री की ही तैयारी में दीजिए, क्योंकि प्री में भी अभी आपके थोड़ा सा <coughs> प्रॉब्लम्स हैं। ठीक है, 20% हिस्सा आप लोग मेंस में भी दीजिए, 20% आपको मेंस में भी देने की आवश्यकता है। उसका कारण क्या है, तो उसका कारण यह है कि दरअसल ये 20% जो मेंस की आप तैयारी करेंगे, मेंस ही वह आ, वास्तव में एग्जाम है जिसके बदौलत आपको फाइनल सिलेक्शन होगा आपका। ठीक है, pre is just a qualifying, pre से केवल आप मेंस देने लायक बनेंगे, लेकिन मेंस के अंकों के आधार पर ही आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। इसलिए आप लोग मेंस जो है उसको भी कम से कम कुछ हद तक तैयार करते हुए चलिए। अब मेंस में आप देखें तो तैयार करेंगे क्या, अगर हम लोग इसकी बात करें तो देखिए मेंस का जो पोर्शन है, मेंस का पोर्शन देखिए, एक तो GS है, एक हिंदी है ऑब्जेक्टिव, दूसरी है हिंदी ड्राफ्टिंग वाला पोर्शन जो है आपको पता ही होगा, और चौथा है एसे का। सबसे पहली चीज अब हिंदी में देखिए, एक तो आता है गद्यांश आता है, गद्यांश आपका कितने नंबर का होता है, 3 नंबर का आपका शीर्षक लिखना होता है, 6 नंबर का सारांश लिखना होता है, और उसके बाद चार तीन बारह, बारह नंबर का आपका होता है व्याख्या लिखने वाला। ठीक है, उसके अलावा देखेंगे तो सारणीयन आपका आता है 15 नंबर का, जो कि बहुत आसान होता है, टेबल बनानी रहती है पत्रों की। उसके अलावा देखेंगे तो पत्र आपके आते हैं आठ त्रिक चौबीस नंबर के। उसके अलावा मुहावरे आते हैं, मुहावरे लोकोक्तियां आती हैं 10 नंबर की। प्रशासनिक शब्दावली, यहाँ पर एक नई चीज जुड़ जाती है जो यूपीपीएससी के अन्य किसी भी एग्जाम में हमें नहीं देखने को मिलती है, ये यहाँ पे आती है 20 नंबर की। उसके अलावा कंप्यूटर का पोर्शन आता है 10 नंबर का। अब यहाँ पे क्या ऐसी चीजें हैं जो आपको अपने समय के 20% के हिस्से में खर्च करनी है, कहां पर खर्च करनी है उसको समझिए।
गद्यांश का पोर्शन ये प्योरली आपका प्रैक्टिस पर ही बेस्ड है, आपको प्रैक्टिस करनी होगी और ये प्रैक्टिस यदि आप अभी ना भी करके आगे भी कर लेंगे तो कोई उसमें बहुत ज्यादा समस्या नहीं होने वाली है, क्योंकि आपको प्री देने के बाद कम से कम चार महीने का समय मिलेगा और उस समय में यदि आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल होगा। अगर अभी आप प्रैक्टिस करते हैं तो ये वैसे भी उस समय बहुत ज्यादा लाभ देने वाला है नहीं। सारणीयन ऐसी चीज है जो कि आपका एक क्लास में हो जाता है और इसमें कोई बहुत विशेष महत्व, मतलब इसका इतना इंपॉर्टेंस आप समझ लीजिए कि पंद्रह नंबर सीधे सीधे मिल जाते हैं और है ये मुश्किल से जो है दो घंटे की चीज, ठीक है। थोड़ा सा इसका अभ्यास भी कर लिया जाएगा उस समय, पांच दिन अभ्यास कर लेंगे तो भी आपके पंद्रह में से आराम से आप बारह नंबर स्कोर कर सकते हैं। तो इसको भी आप बाद के लिए ही रखिए। रही बात यहाँ पे पत्र की, पत्र देखिए बहुत सारे होते हैं और बहुत से कंफ्यूजिंग पत्र भी होते हैं, उसको भी आप चाहे तो उसी समय ही तैयार कर सकते हैं। कई लोग आपको मिलेंगे जो अभी भी तैयार करा रहे हैं और कर रहे हैं, उसमें कोई विशेष हर्जा नहीं है। लेकिन यह है कि अगर आपकी प्री की तैयारी आप दस बारह नंबर जो चूक रहे हैं ना, वो केवल दस बारह नंबर नहीं है। आप इस चीज को समझिए, हम लोग कट ऑफ के जितना नजदीक होते हैं उसमें एक एक नंबर की बहुत महत्ता हो जाती है, वो एक एक नंबर चुरा पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अभी पत्र वगैरह ना पढ़ें। चार महीने का समय मिलेगा आपका प्री एग्जाम होने के बाद, ठीक है, एग्जाम होने के बाद, ना कि रिजल्ट आने के बाद। एग्जाम होने के बाद चार महीने का समय मिलेगा, एक महीने में आपके सारे पत्र वगैरह कंप्लीट करा दिए जाएं। उसके बाद आप उसकी केवल प्रैक्टिस करिए, तीन महीने बैठ के रोज एक एक पत्र की प्रैक्टिस करेंगे, सारे के सारे पत्र रट जाएंगे आपको। तो इसलिए अभी आप लोग कम से कम इसमें समय ना दीजिए। समय किसमें दीजिए तो मुहावरे लोकोक्ति में याद करने में बहुत मुश्किल आती है। हम लोग अभी रोक दिए थे अपने जो हमारे बैचेस चल रहे हैं उसमें हम लोग अभी इसलिए रोक दिए थे क्योंकि वहां पर ऐसा लग रहा था कि प्री पहले ही हो जाएगा, परंतु अब हम लोग उसको दोबारा शुरू कर रहे हैं और मुहावरे वगैरह की उसमें प्रैक्टिस भी शुरू करेंगे इस बार। और उसके साथ में देखिए प्रशासनिक शब्दावली एक ऐसा पोर्शन है जिसको आप अभी से तैयार कर लीजिए, क्योंकि ये भी वास्तव में याद करना बेहद कठिन हो जाता है। जब आप देखे होंगे जब भी कोई एग्जाम देने जाता है मेंस का, तो हर कोई अंतिम समय में क्या पढ़ता है तो केवल पत्र याद करने की कोशिश करता है और प्रशासनिक शब्दावली याद करने की कोशिश करता है। तो उसका कारण ही यही है कि प्रशासनिक शब्दावली एक ऐसी चीज है जो प्योर रटने की चीज है, और पत्र जो लोग याद करते हैं वो दरअसल कॉन्सेप्ट से परिचित नहीं होते, वो केवल याद ही करने फोकस करते हैं, तो वो एक कमी हो जाती है, ठीक है। कंप्यूटर की यदि बात करें तो कंप्यूटर के आप लोग शॉर्ट नोट्स बनाने की प्रक्रिया अभी आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके आप लोग शॉर्ट नोट्स अभी बना सकते हैं क्योंकि ये आपके लिए जरूरी होने वाला है।
कई बार क्या होता है कि हम लोगों को, हम लोग जब प्रश्न देखेंगे, दो दो नंबर के पांच प्रश्न वहां पे आते हैं, ठीक है, और वो प्रश्न देखेंगे तो आपको बहुत सरल लगेंगे। प्रश्न लगेगा कि ईमेल क्या है, मान लीजिए यही प्रश्न आ गया कि ईमेल क्या है, आपको लगेगा ये क्या पूछ रहे हैं, बच्चों वाला प्रश्न है, ठीक है। तो आपको हो सकता है आप उसकी अभी से तैयारी ना करें, आपको लगेगा मेंस के टाइम में थोड़ा बहुत देख लेंगे हो जाएगा, पर इसके शॉर्ट नोट्स अगर आप बना लेंगे तो वास्तव में बहुत हेल्पफुल होगा। क्योंकि ईमेल क्या है अगर आपसे पूछा जाए तो आप खुद ही सोचेंगे कि अरे ईमेल तो, फिर सोचते ही रह जाएंगे कि वास्तव में लिखे क्या, लिखना क्या है, वो समस्या आ जाती है। और वो चीज हमें शॉर्ट नोट्स के माध्यम से यदि हम लोग बना लेंगे तो काफी आसान हो जाएगी। अगर ढंग से हम लोग देख लें तो कंप्यूटर की परिभाषा, इंटरनेट की परिभाषा, ईमेल क्या है, प्राइमरी सेकेंडरी मेमोरी, ये सब भी चीजों की परिभाषा, वो सब हम लोग को एग्जैक्टली नहीं याद होता है। आप शॉर्ट नोट्स अभी बना सकते हैं, प्रशासनिक शब्दावली अभी पढ़ लीजिए, मुहावरे पढ़ लीजिए, अन्य चीजों को आप बाद के लिए छोड़ दीजिए। ये एक विशेष रणनीति आपकी हो सकती है। बाकी रही बात GS और हिंदी की, तो वो आप पढ़ ही रहे हैं, यानी 45% आपका मेंस जो है वहीं से पहले ही से तैयार हो जाएगा। उसके अलावा ये सारी चीजें, यानी 20 नंबर ये, 10 नंबर ये, 10 नंबर ये, 40 नंबर आपका इधर से हो जाएगा। इसके बाद एक सब्जेक्ट बचता है एसे, निबंध। निबंध एक ऐसी चीज है जो आप लोग अभी से उसकी प्रैक्टिस हर हाल में शुरू कर दीजिए। जो लोग भी ये सोच रहे हैं कि हम प्री के बाद में निबंध को उठाएंगे, फिर उसके सारे सेक्शंस पे सभी विषयों पर हम लोग निबंध देखेंगे कौन-कौन से हैं, क्या हैं, उसी समय में हम लोग मॉडल निबंध भी पढ़ लेंगे, उसी समय में हम लोग निबंध लिखने की प्रैक्टिस भी कर लेंगे, वो वास्तव में गफलत में है। इतना आसान होता नहीं है निबंध लेखन की शैली विकसित कर पाना 2-3 महीनों में, ठीक है। तो निबंध एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें थोड़ा समय लगता है। हम लोगों ने जब पिछला अपना बैच शुरू किया था, हमारा सबसे पहला बैच था निबंध प्रैक्टिस बैच, और वो ही उसी को अवार्ड भी मिला और वो हमारा इतना ज्यादा पॉपुलर बैच हो गया, लगभग 300 से ज्यादा लोगों ने उसे ज्वाइन किया, जिसमें 100 से ज्यादा लोग ऐसे हैं जो कि उसमें बहुत एक्टिव रहते हैं और उनके निबंधों में शुरू से लेके अंत तक अभी तक के निबंधों में मैं खुद काफी चेंजेस महसूस कर पा रहा हूं, वो लोग भी अपने अंदर ये चेंजेस महसूस कर पा रहे हैं। तो निबंध की प्रैक्टिस आप जितनी ज्यादा करेंगे और वही आपके लिए बेनिफिशियल है। अब ये बात आपको हर कोई बता देता है कि निबंध की बहुत प्रैक्टिस कीजिए, हफ्ते में एक निबंध जरूर लिखिए, 1 पर वीक आप निबंध जरूर लिखिए। लेकिन समस्या आती है कि निबंध लिखे कैसे, निबंध का कंटेंट कहां से लाए, पहली लाइन क्या लिखें, यही सब चीजें थोड़ी सी उलझन रहती है। तो उसके लिए आप लोग, हम लोग अपकमिंग अपने वीडियोस लाएंगे जिसके माध्यम से ये सारी चीजें भी बताई जाएंगी, या फिर ऐप पे हमारा इसका एक कोर्स भी चल रहा है, वो भी आप लोग देख सकते हैं।
फिलहाल आप ये ध्यान दीजिए कि निबंध आपको अभी करना है इसमें, तो आप एक तो ऐसे करते हुए चलिए, उसके अलावा आप हिंदी का ड्राफ्टिंग वाले पोर्शन का थोड़ा हिस्सा करते हुए चलिए और बाकी जीएस हिंदी। अब आपको लगेगा कि ये जो पोर्शन है हिंदी और निबंध का, इसमें हमारा 20% में कहाँ हो पाएगा, तो ये निबंध आपको डेली बेसिस पर नहीं करना है, बल्कि आप हफ्ते में किसी भी दिन ऑन एन एवरेज अगर देखेंगे तो दो घंटा अगर पर डे का निकल रहा है तो आपके पास 10 से 12 घंटे निकल रहे हैं, आप उसमें चार घंटा निबंध को दे दीजिए, दो, दो तीन घंटा चार घंटा आप हिंदी को दे दीजिए, इस प्रकार से भी आप मैनेज कर सकते हैं। तो ये ऑन एन एवरेज की एक बात कही गई है कि आप अपने 80 परसेंट समय प्री एग्जाम को दीजिए, 20 परसेंट मेंस को दीजिए। प्री एग्जाम को जो आप 80 परसेंट देंगे वो वास्तव में केवल प्री नहीं है बल्कि मेंस का भी 45 परसेंट है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। जो लोग फ्रेशर्स हैं लेकिन कॉन्फिडेंट हैं कि ये लोग भी अच्छा कर ले जाएंगे, इस बार इनका प्री हंड्रेड परसेंट निकलेगा, इनकी तैयारी अच्छी है फ्रेशर्स होने के बावजूद, वो लोग भी इस प्रक्रिया को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और जो लोग इसमें 10 से 12 अंक पीछे रहे, पीछे नहीं है बल्कि हो सकता है 20 से 22 नंबर पीछे हैं, और इसके अलावा वो फ्रेशर्स भी नहीं है, यानी दो से तीन साल से पढ़ाई कर रहे हैं, वो लोग इसमें आ जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा बदलाव भी है कि मतलब फ्रेशर्स जो कॉन्फिडेंट हैं वो इसमें चले जाएंगे, इसमें के ऐसे लोग जो दो तीन साल से तैयारी कर रहे हैं परंतु दस बारह नहीं बल्कि बीस से पच्चीस अंक पीछे रहते हैं, वो इसमें आ जाएंगे। कि मतलब उनको केवल अभी प्री पर ध्यान देना है और इसके कॉन्फिडेंट लोग मेंस का भी थोड़ा सा पोर्शन उठा सकते हैं। अब बात करते हैं जो पहले भी मेंस दे चुके हैं उनके बारे में। इनके लिए बहुत सिंपल सा है कि ये लोग प्री तो तैयारी करें ही, मेंस का भी सारा का सारा पोर्शन ये लोग तैयार कर लें, क्योंकि जो पहले भी निकाल चुका है इनके लिए प्री वास्तव में बहुत कठिन चीज नहीं है। ये दो से ढाई महीने अगर आप लोग डेडिकेटेड केवल प्री की तैयारी कर लेंगे तो आराम से हो जाएगा। बाकी के ढाई महीने को आप लोग केवल प्री की तैयारी में ना उलझाएं, बर्बाद ना करें। आप लोगों को यह विशेष ध्यान रखना है कि केवल आर ओ ए आर ओ की डेडिकेटेड प्रिपरेशन करें, वो ही आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल होगा। और यहाँ पे बीस से पच्चीस, सॉरी, ये आपका जो दो से ढाई महीना है ये आप लोग प्री को के लिए ही रखें केवल, बाकी समय जो है वो आप मेंस भी कवर करते हुए चलते रहिए, ठीक है। अब उसके बाद देखेंगे तो आप लोगों को इन तीनों कैटेगराइजेशन से भाई जिसका जो पहले मेंस दे चुके हैं उनको मैं कह रहा हूं कि आप मेंस भी दीजिए, मेंस की भी तैयारी कीजिए। ये लोग को भी मेंस का कुछ प्रिपेयर करा दे रहा हूं, इन लोगों को नहीं करा रहा हूं। तो आपके मन में एक दुविधा उठेगी कि इससे तो अल्टीमेटली यही होगा कि यही लोग आगे हो जाएंगे, इनकी ज्यादा प्रबल संभावना होगी फाइनल सिलेक्शन की, इनकी कम होगी और इनकी उससे भी कम होगी। तो देखिए यहां पर बात हो जाती है डेडिकेटेड फोकस्ड तैयारी करते रहने की, ठीक है। ये परीक्षा ऐसी है जब आपका फाइनल जो सिलेक्शन होगा, ये मान के चलिए आपका नौ महीने का समय अभी उसमें अच्छे से है, और वो नौ महीने सेम पेस से, समान गति से आप लोग उसमें अपनी तैयारी को मजबूत करते रहें, ऐसा बहुत कम हो पाता है। इसके बीच में अभी त्योहार भी पड़ेंगे, नया साल भी पड़ेगा, लोकतंत्र में तो चुनाव अपने आप में एक पर्व होता है और वो भी पड़ेगा। तो ऐसे में क्या होता है कि पढ़ाई जो है थोड़ा बहुत विचलित सभी की होती ही है। अगर आप खुद को डेडिकेटेड एकदम एक ही तैयारी पे फोकस्ड रखते हैं तो निश्चित तौर पर ये सभी लोग समान स्थिति वाले में आ जाएंगे, क्योंकि आपको पता है slow and steady wins the race, यानी कछुआ जो होता है वो ही दरअसल जीतता है, कोई खरगोश नहीं जीतता है, ठीक है। जो आ, मतलब आप लोग यदि निश्चित रणनीति के माध्यम से, अब देखिए यहां पर अगर हम इनको भी कह दें कि आप लोग भी मेंस की तैयारी कर लीजिए, तो अगर प्री ही नहीं निकला तो फिर मेंस की तैयारी से लाभ क्या होगा। तो आप यह भी समझते चलिए कि मेंस के मेंस किसके लिए जरूरी है, मेंस का कुछ हिस्सा किसके लिए जरूरी है, और बिल्कुल केवल प्री पे ओरिएंटेड रहना वो किसके लिए जरूरी है। इसका आप अंतर समझे आज के वीडियो में। उसके बाद GS का कौन सा पोर्शन कैसे तैयार करना है, कितना तैयार करना है, किसकी क्या बुक्स फॉलो करनी है, ये सभी बातों पर वीडियो हम लोग अपने अपकमिंग वीडियोज में ला रहे होंगे। कुछ पर ऑलरेडी अवेलेबल भी हैं, वो भी आप देख सकते हैं। तो बाकी की बातें हम लोग अपने अगले वीडियो में करेंगे। उम्मीद है कि आपको ये जो हमारा जो भी कंटेंट रहता है बहुत मेहनत से बनता है, उम्मीद है आपको ये पसंद आया आ रहा होगा। ऐसे ही अन्य वीडियोस के लिए आप और भी बने रह सकते हैं हमारे चैनल पे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।